Hello friends, welcome to my channel RSEnglishWorld. Friends, today is a new chapter, I think new topics. Okay, so आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को kindsofpronouns के ट्रिक्स के बारे में बताने जा रहा हूं और ये ट्रिक्स बहुत ही मज़ेदार है और उम्मीद करते हैं ये ट्रिक्स से आपको बेनिफिट होंगे। तो चलिए आप सभी लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। नेक्स्ट है आपका ये ट्रिक है, देख सकते हैं प्राइड रीडर, नौ प्रकार के होते हैं, ठीक है, P R I D E R I D R. Okay, तो आप देख लेते हैं पी का क्या अर्थ होता है, आर का क्या अर्थ होता है, आई का क्या होता है, डी क्या होता है, ई का क्या होता है। इसी तरह पूरे सीरीज अनुसार हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो आगे है personal pronoun. Okay, personal pronoun का मतलब होता है जो व्यक्तिवाचक सर्वनाम होता है। तो सबसे पहले हम ये जानना चाहते हैं कि pronouns होता है क्या है। तो ये जनरली बहुत ही सिंपल होता है, सभी लोग जानते हैं। तो जिस वाक्यों में जहाँ यानी संज्ञा के स्थान पर जो उपयोग किए जाते हैं यानी यूज किए जाते हैं जो शब्द, वो आपके सर्वनाम होते हैं, ठीक है। तो वो तो सब लोग जानते हैं, बहुत ही सिंपल होते हैं, इसमें कोई डिफ़िकल्ट नहीं होते हैं, ठीक है। मैं आपको सिर्फ ट्रिक्स बताने के लिए इस वीडियो को बनाया है। तो चलिए, पर्सनल pronouns क्या होता है? व्यक्तिवाचक सर्वनाम से किसी पुरुष, व्यक्ति या वस्तु का बोध होता है, ठीक है, यानी किसी पुरुष का या व्यक्ति का। अब मैं ये जानना चाहता हूँ कि इसमें पुरुष और व्यक्ति दो चीज़ दिया है, ऐसा क्यों? क्या पुरुष अलग होते हैं, व्यक्ति अलग होते हैं क्या? तो कहने का अर्थ होता है कि यहाँ पर किसी पुरुष जाति का भी बोध होता है, व्यक्ति में महिला या पुरुष दोनों भी हो सकते हैं, ठीक है, और वस्तु का भी बोध होता है। ओके, आगे है कुछ एग्जाम्पल है। अब एग्जाम्पल क्या है, कैसे हम जान सकते हैं कि ये आपका पर्सनल प्रोनाउन होता है, ठीक है। तो उसमें यूज किया गया है जैसे आई, वी, यू, ही, सी, ठीक है, जिसको हम फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन के रूप में जानते हैं। मैं उसके, उसके लिए अलग वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो आप यहाँ देखिए, he is studying, I go to school daily, she is working hard, you are going to Allahabad, it is looking nice and they are riding the bicycle. And next we, we are writing a letter and next you are speaking the truth. Okay, तो आप ये जो देख सकते हैं ये आपके संज्ञा के जगह पर यानी उस नाउन के जगह पर प्रोनाउन आपके यूज हुए हैं, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। ओके, नेक्स्ट है रिलेटिव प्रोनाउन। देख रहे हैं पूरी सीरीज बाई है ताकि आपके दिमाग में सेट हो जाए। आप अपने हिसाब से किसी भी तरह ऊपर नीचे लिखें, लेकिन आप ट्रिक माइंड में रखे रहिएगा ताकि अगर आपको ज़रूरत पड़े, कभी कोई आपसे पूछे कि बताइए pronouns कितने प्रकार के होते हो, तो आपने दिमाग में सेट किया प्राइड ऑफ रीडर यानी पढ़ने का गौरव, एक दिमाग में सेट हो जाएगा, आप उस हिसाब से आप बता सकते हैं। ठीक है, रिलेटिव प्रोनाउन। अब रिलेटिव का अर्थ ही होता है, जैसे होता है आप कहते हैं ना ये मेरे रिलेटिव है, तो रिलेटिव का मतलब क्या होता है, संबंधी। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं रिलेटिव प्रोनाउन का मतलब होता है संबंधवाचक सर्वनाम। ओके, यानी जो वाक्य, जो शब्द एक दूसरे के वाक्य को जोड़ता है। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं संबंधवाचक सर्वनाम का दो या दो से अधिक वाक्य, दो भी हो सकते हैं या दो से अधिक भी हो सकते हैं, और दोनों वाक्यों को जब जो चीज़ जोड़ता है यानी जो शब्द आपस में जोड़ता है, हम उसे रिलेटिव प्रोनाउन का नाम देते हैं। ठीक है, आई बात समझ में। और देखिए अब इसे क्या करते हैं, हम इसे कुछ अलग और लैंग्वेज जानते हैं, जैसे इंट्रोगेटिव प्रोनाउन, प्रश्नवाचक सर्वनाम अपना इंट्रोगेटिव फॉर्म खो देता है तो यह रिलेटिव प्रोनाउन बन जाता है। ठीक है, अब ये कैसे बन जाता है इसे भी आप देख लेते हैं आगे की स्लाइड में। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं रिलेटिव प्रोनाउन भी दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं रिलेटिव प्रोनाउन। फर्स्ट होता है कंटिन्यूटिव यूज और दूसरा होता है रिस्ट्रिक्टिव यूज। ओके, तो अब इसका क्या होता है ये भी देख लेते हैं। कंटिन्यूटिव यूज में रिलेटिव pronouns अपने क्या कहता है एंटीसीडेंट यानी पूर्ववर्ती की विशेषता प्रकट नहीं करता, ठीक है, यानी वो अपनी उस अवस्था को प्रकट नहीं करता। एग्जाम्पल देख सकते हैं, मैं मोहन से मिला जिसने इस पत्र को लिखा, ठीक है। तो यहाँ पे अब वहाँ पे आपने देखा है कि जो इंट्रोगेटिव का काम करता था, लेकिन यहाँ पे क्या काम कर रहा है, रिलेटिव pronouns का काम कर रहा है, ठीक है। तो क्यों? क्योंकि ये दो वाक्य को आपस में जोड़ रहा है। पहला वाक्य क्या है, I met Mohan. आप ये कह सकते हैं आई सा, आई सा ताजमहल, मैंने ताजमहल देखा और जिसने उस ताजमहल के बारे में बताया, ठीक है, ये भी आप कह सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, मैं मोहन से मिला जिसने इस पत्र को लिखा। तो यहाँ पर हु है, और यहाँ जो हु लिखा है तो ये हु का मतलब होता है रिलेटिव pronouns, यानी ये दो वाक्यों को जोड़ने का काम कर रहा है, यानी कंजक्ट करने का काम कर रहा है, ठीक है।
सेकंड है, उन्होंने तोते को छोड़ दिया जो तुरंत उड़ गया, जो तुरंत उड़ गया, यानी they release the parrot which at once flew up. अब यहाँ पे विच क्या कर रहा है, विच इन दोनों वाक्यों को जोड़ रहा है। पहला काम कर रहा है, उन्होंने तोते को छोड़ दिया, एक तो ये सेंटेंस हुआ, दूसरा तुरंत उड़ गया, दो काम कर रहा है, पहले तो छोड़ दिया गया फिर वो उड़ गया, दो काम हो रहा है, तो ये क्या कर रहा है, दोनों को जोड़ रहा है, जो तुरंत उड़ गया। आई होप आपको समझ में आ रहा है। यदि नहीं समझ में आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में आप अपनी क्वेश्चन को, अपने पूरे जो समस्या है उसे आप लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, अब देखिए ये यहाँ पे ये समझाया जा रहा है, एक इंडिकेशंस के रूप समझाया जा रहा है आपको कि उपरोक्त वाक्यों में हु तथा विच अपने पूर्ववर्ती मोहन तथा पैरेट की विशेषता प्रकट नहीं करता। अब वहाँ पे वो क्या कर रहा है, वो मोहन और पैरेट की विशेषताओं को प्रकट नहीं करता है, वो बस दोनों को जोड़ रहा है। क्या कर रहा है, सिर्फ जोड़ने का काम कर रहा है कि हाँ ये दोनों उस दोनों सब्जेक्ट में, वो दोनों सेंटेंस में क्या काम कर रहा है, ठीक है। और दोस्तों ये आपका पार्ट वन है, अभी इसका पार्ट टू बनेंगे आगे, ठीक है। नेक्स्ट है रिस्ट्रिक्टिव यूज। अब इसका अर्थ क्या होता है, ये भी एक रिलेटिव प्रोनाउन का ही काम करता है, जिसको हम संबंधवाचक कहते हैं। इसकी भी अपनी पूर्ववर्ती की विशेषता में प्रकट करता है, ठीक है। जैसे I do not like the boy, यानी मैं उस लड़के को पसंद नहीं करता। हु स्टोल माई पेन, जिसने मेरी कलम चुरा ली। आपने कहते हैं, अगर आप कह सकते हैं कि मैं उस लड़के को पसंद नहीं करता जिसने मेरा कलम चुरा लिया या जिसने मेरा किताब चुरा लिया, वाट एवर, ओके। तो इसमें क्या कर रहा है, ये दोनों सेंटेंस को क्या कर रहा है, जोड़ रहा है, ठीक है। My father went to the boy you know whom you know, यानी मेरे पिताजी उस लड़के के पास गए जिसको तुम जानते हो, ओके, जिसको तुम जानते हो। आप इसको न्यूज़पेपर में देखेंगे तो बहुत ज़्यादा आपको मिलेंगे, और न्यूज़पेपर से आपको पूरी ग्रामेटिकल जितने भी एरर्स होते हैं आपके दूर हो जाएंगे, ठीक है। मैं आपको न्यूज़पेपर भी पढ़ना सिखाऊंगा, न्यूज़पेपर में ढूंढना सिखाऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट है this is the boy that told you. अब यहाँ पे मैंने जो दैट यूज़ किया है ये आपका जोड़ने का काम कर ही रहा है, लेकिन यहाँ पर दैट का अर्थ होता है कि एक पास के लिए, एक दूर के लिए, ठीक है, दिस एंड दैट, ओके। यह वही लड़का है जिसके बारे में मैंने तुम्हें बताया था। आपने कई बार आपसे कहता है कि यह वही लड़का है जिसके बारे में मैंने तुमसे बताया था या मैंने तुमको इनके बारे में बताया था, ठीक है। नेक्स्ट है इंट्रोगेटिव प्रोनाउन। अब इंट्रोगेटिव का मतलब ही होता है ना प्रश्न पूछने वाला। अब ये प्रश्न पूछने वाला तो ये भी तो चाहे वो सर, सर, सर्वनाम बता रहा हो या कोई ऐसा सेंटेंस बता रहा हो, ठीक है। तो जिस वाक्य में प्रश्न पूछने का काम करता हो, सिंपल सी बात है, जिसमें प्रश्न पूछने का काम किया जा रहा है, तो आप कह सकते हैं what is your name, who wrote this letter, whom do you want, which is your pen, and where is your house, and where do you live, something, okay. तो आप इस तरह के जितने भी सवाल करते हैं तो वो आपका इंट्रोगेटिव प्रोनाउन के कैटेगरी के अंतर्गत होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, अब देखिए हु का प्रयोग व्यक्तियों के लिए करते हैं। किसके लिए करते हैं? व्यक्तियों के लिए। जैसे आप बताते हैं, अगर कोई सेंटेंस लिखते हैं कि जो वस्तु, जो वस्तु दोनों में शो करता हो, तो यहाँ पे हु थिंग नहीं बोलेंगे, which things, which things show in both, okay, आप ये कहेंगे। लेकिन आप ये नहीं कहेंगे कि who thing showed in both या शोइंग इन बोथ, ओके। तो प्लीज़ आप यहाँ ध्यान दीजिएगा हु और विच कहाँ पर लगते हैं। तो हु का प्रयोग व्यक्तियों के लिए करते हैं, जिसको हम नॉमिनेटिव केस के रूप में डालते हैं, और हुम का प्रयोग व्यक्तियों के लिए करते हैं जो ऑब्जेक्टिव केस के रूप में होते हैं, ठीक है। यानी एक कर्म कारक के रूप में होता है और एक क्या कहते हैं, एक नाम मात्र यानी एक कर्ता कारक के रूप में होता है, ठीक है। हुज का प्रयोग व्यक्ति तथा वस्तु दोनों के लिए होता है। किसके लिए होता है? हुज का प्रयोग व्यक्ति और वस्तु दोनों के लिए होते हैं, जिसको हम पोसेसिव केस के रूप में जानते हैं, ठीक है। इसका भी होता है नॉमिनेटिव केस, ऑब्जेक्टिव केस और पोसेसिव केस। जैसे आपने पढ़ा होगा first person, second person, third person, I, me, my, mine, okay. I आपका क्या है? नॉमिनेटिव है, ठीक है। मी क्या है आपका? ऑब्जेक्टिव है, और माई और माइन आपका क्या है? पोसेसिव केस है, ठीक है। इसी आधार पे आपको समझना होगा। नेक्स्ट है वाट का प्रयोग किसके लिए करते हैं? तो वाट का प्रयोग वस्तुओं के लिए करते हैं, ठीक है। विच का प्रयोग व्यक्ति या वस्तु के लिए भी करते हैं। सिलेक्शन यानी किसी भी चीज़ को चुनाव के लिए करते हैं, ठीक है। और एक और भी है एक्स्ट्रा है, अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो वाट से यदि आप करना चाहते हो, हु से व्यक्तिगत नाम का भी भाव का बोध होता है, ओके। नेक्स्ट है व्हाट इज योर ब्रदर. अगर आप कहना चाहते हैं किसी से भी तो आप बोलते हैं ना व्हाट इज योर ब्रदर, यानी तुम्हारे भाई क्या करते हैं पूछना चाहते हैं, तो वो काम करने के लिए पूछ रहे हैं क्या करते हैं, तो हु इज़ योर ब्रदर. अगर पूछते हैं हु इज़ योर ब्रदर, यानी आपके भाई कौन है या आपके भाई का नाम क्या है, ओके। तो दोनों में अंतर है, एक में काम के लिए पूछ रहा है और एक में नाम पूछ रहा है, ओके। नेक्स्ट है डिमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, ये भी एक संकेतवाचक है जो कि एक इंडिकेट करता हो, ओके। और इसमें संकेतवाचक के रूप में किसी नाउन की तरफ ही इशारा करता हो, ये जरूरत नहीं किसी नाउन की तरफ हो, वो आपके प्रोनाउन की तरफ भी इशारा करता हो। आप देख सकते हैं this is my book, these are my book, यानी इसको सिंपल आप ये समझ सकते हैं कि जो वस्तु एक हो लेकिन पास में हो तो दीज होगा, ठीक है, और दूर है, एक से अधिक है तो दीज होगा, ओके। दैट दूर के लिए है, एक है, बट अगर बहुत सारा है, दूर है तो दोज होगा, those are your caps, okay. इस तरह से आप समझ सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे संकेत के रूप में मैंने आपको लिखा भी है, आप इसे देख सकते हैं, चाहे तो आप इसको स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं। दिस का प्रयोग आप कर सकते हैं, दैट का प्रयोग कर सकते हैं, दिस का प्रयोग कर सकते हैं, जो दोज का भी प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको ध्यान दीजिएगा कहाँ पे कब यूज करना है उस हिसाब से, यानी according to need, okay, according to need you can choose, okay. Next emphatic pronoun, okay. अब ये क्या होता है, एम्फेटिक प्रोनाउन क्या होता है, जिसका अर्थ होता है दृढ़ता सूचक सर्वनाम, यानी एक दृढ़ रूप से ये सर्वनाम होता है, अपने आप में दृढ़ता होता है, ठीक है। जैसे प्रोनाउंस सदैव नॉमिनेटिव केस में होते हैं, लेकिन इस प्रोनाउंस में क्या होता है, सेल्फ और सेल्फ लगाते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि एफ एफ क्या है, एम्फेटिक प्रोनाउन का अर्थ क्या है कि जो सब्जेक्ट पर दबाव डालता हो, यानी आपके कर्ता के ऊपर दबाव डालता हो। आप सिंपल समझ सकते हैं कि दृढ़ता सूचक सर्वनाम का अर्थ होता है कि जिस वाक्य से कर्ता के ऊपर दबाव पड़ता हो, ठीक है। तो आप इसको आगे देख सकते हैं स्लाइड में, लगभग इस तरह के सेंटेंस आप यूज करते हैं अपने रूटीन जीवन में। उसने स्वयं ही ऐसा किया था, उसने स्वयं ही ऐसा किया था, तो ही हिमसेल्फ डिड सो, क्या उसने स्वयं ही ऐसा किया था? और वह स्वयं ही ऐसा कहती है। तो जो खुद के लिए हो, सिर्फ खुद के लिए, तो सेल्फ, तो सी हर सेल्फ से सो, वह स्वयं ही ऐसा कहती है और उसने, अ, स्वयं ही ऐसा किया था, तो ही हिमसेल्फ डिड सो। और next, I myself did it, मैंने स्वयं ही इसे किया। We are self can do it, और हमने स्वयं ही इसे किया।
इस तरह के आप जितने भी सेंटेंस है जो खुद के काम पर यानी खुद के कर्ता के ऊपर दबाव डालता हो, इस तरह के सेंटेंस को हम एम्फेटिक pronouns के रूप में मानते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, अब ये जानना चाहते हैं कि रिफ्लेक्सिव एंड एम्फेटिक pronouns में अंतर क्या होता है। कुछ तो अंतर होते होंगे, तो कुछ major difference between reflexive and emphatic pronouns. तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में सेल्फ का अर्थ होता है, जो कि मैंने पहले ही पढ़ा, जिसका अर्थ होता है अपने आप में। परंतु एम्फेटिक प्रोनाउन में सेल्फ का अर्थ होता है किंतु इसमें स्वयं शो करता है। तो आप इसे समझ सकते हैं, एक अपने आप में और दूसरा स्वयं में शो करता है। एग्जाम्पल है, यदि आप देख सकते हैं तो यहाँ पर दो तरह के एग्जाम्पल दिए हैं। पहला रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को शो कर रहा है, दूसरा एम्फेटिक प्रोनाउन को शो कर रहा है। तो पहला क्या कर रहा है, मैं इसे अपने आप कर सकता हूँ, I can do it myself. आप कह सकते हैं ना, I can do it myself, मैं इसे अपने, मैं इसे अपने से ही कर सकता हूँ, आप इस तरह से बोलते हैं। दूसरा है, मैं स्वयं अकेला ही इसे कर सकता हूँ, I myself can do it. अब यहाँ दोनों में देखिए एकदम सिंपल एक मेजर सा सिर्फ अंतर है, कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ सिंपल सा अंतर है। ओके, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जब भी यूज होगा वो क्रिया के बाद आता है, और एम्फेटिक प्रोनाउन जब भी होता है वो क्रिया के पहले होता है, तो इसे ध्यान दीजिएगा। और रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हमेशा किसके साथ यूज होता है, ऑब्जेक्टिव केस के साथ ही यूज होता है। और एम्फेटिक प्रोनाउन किसके साथ होता है, वो नॉमिनेटिव केस के साथ होता है। यानी नॉमिनेटिव केस इसमें आई, वी, यू, दे होते हैं, ठीक है, ही, सी होते हैं, तो वो आपका नॉमिनेटिव के संज्ञा में आते हैं। बट यदि ऑब्जेक्टिव की बात करता है तो जैसे आप आई का मी कहते हैं, ही का हिज कहते हैं, ही का हिम कहते हैं, ओके, सी का हर कहते हैं, तो इन सभी की जो ऑब्जेक्टिव केसेस होते हैं वहाँ पर रिफ्लेक्सिव pronouns का यूज करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, thank you, so thanks for watching my video. If your dreams don't scare you, they are too small, and written by Richard Watson. Okay, तो दोस्तों यदि आपको इस वीडियो से कुछ भी हेल्प हुए होंगे तो प्लीज़ आप इसे शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें, क्योंकि कमेंट आपका क्वेश्चन बनकर आता है मेरे लिए, जो मेरे लिए बहुत ज़रूरी है और आपको सिखाने के लिए बेहतर होंगे। तो प्लीज़ आप कमेंट करें, और यदि आपको मेरे वीडियो में कोई भी ऐसी एरर नज़र आए हो तो प्लीज़ आप कमेंट करें। Thanks for watching my video, thank you, जय हिंद।